मेहनत कश इंसान अगर तू सपना एक सजाएगा, थोड़ी ताकत और लगा बस सब तुझको मिल जाएगा। बड़ा कदम और आगे चल बस अरमा पूरा हो जाएगा और मंजिल उनकी राह देखती जो आगे कदम बढ़ाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आज एक बहुत गंभीर विषय पर मैं आपसे बात करने आया हूं। हम में से हर व्यक्ति अमीर बनना चाहता है, बहुत अधिक अमीर बनना चाहता है और ऐसा सोचना गलत भी नहीं है। पर क्या वास्तविकता में हर व्यक्ति अमीर बन पाता है? हम इसलिए अमीर बनना चाहते हैं कि हमारी लाइफ में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो और हम कंफर्टेबल लाइफ जी सकें और हर वो चीज़ खरीद सकें जिसको हम खरीदना चाहते हैं, और ऐसा सोचना गलत भी नहीं है। लेकिन बहुत कम ऐसे तरीके हैं जो हमें रातों रात अमीर बना देते हैं, जैसे लॉटरी का लगना। ये हर व्यक्ति की लाइफ में संभव नहीं है। जल्दी अमीर बनने के लिए हम ऐसा सोचते हैं कि काश कोई लॉटरी लग जाए, कोई खजाना हाथ लग जाए या किसी रिलेटिव की प्रॉपर्टी या बहुत सारी पूंजी हमें मिल जाए, लेकिन ऐसा हर बार बहुत सारे लोगों के जीवन में संभव नहीं होता। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके हाथ को अलादीन का चिराग लगने वाला है और आप रातों रात अमीर बन जाएंगे, तो मेरा हाथ जोड़ के आपसे विनम्र निवेदन है कि ये वीडियो आपके लिए नहीं है, आप एग्जिट कर जाएं। आप में से बहुत सारे लोग जो मुझे फॉलो करते हैं वो मेरे बारे में जानते हैं कि मैं होम ट्यूशन पढ़ाया करता था और होम ट्यूशन से लेकर मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड के फाउंडर डायरेक्टर बनने तक का सफ़र मैंने अपनी लाइफ में तय किया है और एक बहुत बड़ी कंपनी को एस्टेब्लिश किया है। सफलता की इस जर्नी में मेरी लाइफ में बहुत सारे ऐसे सफल लोग आए जिनका सीधा प्रभाव मेरे जीवन पर पड़ा और मैंने जब बहुत सारे अमीर लोगों का अध्ययन किया तो मैंने देखा कि जाने अनजाने में वो सभी अमीर लोग कुछ नियमों का अनुकरण करते हैं, अपने जीवन में कुछ नियमों का पालन करते हैं। और आज वो दस रहस्य और आज वो दस नियम मैं आपको बताने वाला हूं कि जिनका अनुकरण करके आप भी बहुत अधिक समृद्धि, बहुत अधिक अमीरी हासिल कर सकते हैं और आप भी आसानी से अमीर बन सकते हैं। और अगर आप इस बात की गहराई तक जाना चाहते हैं और इसकी सच्चाई की खोज करना चाहते हैं कि बहुत सारे लोग अमीर कैसे बने, तो आप ज़रूर दस, बीस, पचास लोगों के जीवन परिचय के बारे में ज़रूर पढ़ें, उनकी जीवनी को पढ़ें। आप देखेंगे कि उन सभी लोगों में जिन्होंने अपनी लाइफ में ज़ीरो से हीरो बनने तक का सफ़र तय किया है, उनके बीच में बहुत सारी समानताएं हैं। और ये दस ऐसी समानताएं हैं जिन समानताओं ने, जिन नियमों ने उनके जीवन को बदल कर रख दिया और मैंने भी अपने जीवन में इन्हीं नियमों का अनुकरण किया है। और अगर आपने अपने जीवन में इन दस बातों को ढाल लिया ना, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपको जीवन में सफल होने से, अमीर बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो आइए इस बात को हम काउंटडाउन से शुरू करते हैं और देखते हैं कि उन लोगों ने अपने जीवन में ऐसा क्या किया जिससे वो बहुत अधिक अमीर बन गए। Number ten, educate yourself with real life learning. आप बहुत सारे लोगों के रियल लाइफ को स्टडी करें।
जैसे Warren Buffett, Steve Jobs, Lakshmi Niwas Mittal, Dhirubhai Ambani, इन लोगों ने समाज की समस्या को समझा और ऐसा काम किया जिससे आप लोगों की मदद कर सकें, लोगों की लाइफ में कोई परिवर्तन कर सकें, कोई ऐसा काम कर सकें जिसका लाभ समाज को होने वाला है। जब आप समाज के लाभ के लिए काम करते हैं ना, तो आपको कई गुना वापस समाज आपको लाभ के रूप में देता है और वो आपको अमीर बना देते हैं। Real लाइफ Learning ही आपको लाइफ में आगे बढ़ाती है। आपने देखा होगा जब कोई एमबीबीएस करता है तो थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल करने के बावजूद भी जब वो Real लाइफ में प्रैक्टिस करता है तभी वो एक निपुण डॉक्टर बनता है। इसीलिए Real लाइफ Learning के माध्यम से आप ज़्यादा अच्छे से सीख पाएंगे, समझ पाएंगे और ये देख पाएंगे कि वो कौन से कारण थे जिसकी वजह से ये लोग सफल बने, और कोई ना कोई एक ऐसा कारण आपको ज़रूर मिलेगा जो आपको सफलता तक पहुंचाने में ज़रूर मदद करेगा। और नाइन्थ है give yourself reward and give back to the society. आप जो भी काम करें उस काम को करने में होने वाले लाभ का एक हिस्सा अपने आप को ज़रूर दें, मतलब आने वाली आय का एक हिस्सा अपने लिए ज़रूर रखें। मैं ये मानता हूँ कि मैं अपनी लाइफ में जितनी भी अर्निंग करता हूँ, जितनी भी सक्सेस हासिल करता हूँ, उसका 10% रिवॉर्ड मैं अपने आप को देता हूँ, जो मुझे हमेशा एक एनर्जी देता है जिससे मैं आगे बढ़ सकूँ। और हम हमेशा अपनी लाइफ में ये ज़रूर ध्यान रखें कि हम दूसरों की मदद ज़रूर करें। जब आप सोसाइटी को कुछ देते हैं तो सोसाइटी उसके बदले आपको बहुत कुछ देती है। और आप देखेंगे जितने ज़्यादा लोग दान करते हैं, जितने ज़्यादा लोग दूसरों की मदद करते हैं, जितना ज़्यादा लोग दूसरों के काम आते हैं, वो सफलता उतनी जल्दी हासिल करते हैं। इसलिए एक नियम बनाएं कि अपनी लाइफ में जो भी आप अर्न करते हैं, चाहे वो सैलरी हो, चाहे बिजनेस से प्रॉफिट हो, उसका 10% अपने आप को रिवॉर्ड के रूप में दें। और ये छोटा-छोटा रिवॉर्ड एक दिन बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट बन जाएगा। And the eighth rule says never put your all money in single source of earning. कभी भी अपना सारा पैसा एक तरह के सोर्स ऑफ अर्निंग पर ना लगाएं। Different different source of earning बनाएं, चाहे वो इंटरेस्ट के रूप में हो, चाहे वो रेंट के रूप में हो, चाहे वो, अ, शेयर investing के रूप में हो, या बिजनेस से आने वाले प्रॉफिट के रूप में हो। मैं एक बिजनेसमैन से मिला, उसने मुझसे कहा कि मेरा बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है और मैं एक ही कंपनी के लिए सारा मटेरियल प्रोड्यूस करता हूँ, और जब मैंने वो काम शुरू किया था तो उस समय पर मेरे पास केवल 10 कर्मचारी थे और आज मेरे पास 200 कर्मचारी की टीम है। तो मैंने उससे एक प्रश्न किया, जिस प्रश्न को सुनने के बाद उस व्यक्ति के पसीने छूट गए। और वो प्रश्न था कि अगर वो एक कंपनी आपको ऑर्डर देना बंद कर दे या अपनी सपोर्ट एंड सर्विसेज आपसे विड्रॉ कर ले या आपसे माल लेना बंद कर दे तो क्या होगा। उसने कहा कि ऐसी अवस्था में तो मेरा बिजनेस अचानक से बंद होने की कगार पर आ जाएगा, क्योंकि उस समय पर मुझे कोई इतना बड़ा वेंडर नहीं मिल पाएगा जो अचानक मुझे इतना ऑर्डर दे सके कि मैं 200 लोगों की टीम को फीड कर सकूं। मैंने उनसे कहा अभी से इस चीज़ की तैयारी करें, धीरे-धीरे अपनी यूनिट में और अलग-अलग कंपनीज के लिए प्रोडक्ट डेवलप करना शुरू करें, क्योंकि ऐसा कभी भी हो सकता है। अर्थव्यवस्था तेज़ी से अप एंड डाउन होती है, काम करने के तरीके तेज़ी से बदलते हैं।
इसीलिए अपने सारे के सारे पैसे को एक तरह के सोर्स ऑफ अर्निंग पर ना लगाएं, हमेशा ऐसे सोर्स ऑफ अर्निंग पर भी लगाएं जिससे आने वाले समय में भविष्य में आपको लाभ हो सकता है। ये बहुत ज़रूरी बात है उन लोगों के लिए जो बहुत बड़े-बड़े रिस्क लेते हैं या एक ही तरह के काम से बहुत अधिक आय कमाना चाहते हैं। मेरा रिक्वेस्ट है, never put your all money in single source of earning. केवल एक तरह के व्यवसाय में, एक तरह के रिसोर्स में जिससे आप पैसा कमा सकते हैं, वहाँ पैसा ना लगाएं। अपने पैसे को डाइल्यूट ज़रूर करें, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज में ज़रूर लगाएं। और अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको बहुत ध्यान से समझिएगा। ऑलवेज save money, हमेशा पैसे की बचत करने का नियम बनाएं। बहुत सारे लोग आय में से खर्चा करने के बाद जो बच जाता है उसमें से भी बहुत कम saving करते हैं। लेकिन दुनिया के सफलतम लोगों को जब मैंने स्टडी किया और मैंने भी इस नियम को अपने जीवन में अपनाया तो मैंने बहुत बड़ी कैपिटल रेज की, मेरा बहुत बड़ी पूंजी इकट्ठी हुई। ध्यान से समझिएगा, लोगों का नियम होता है income minus expenditure equal to saving. मतलब जितना भी पैसा वो कमाते हैं उसमें से जो भी पैसा खर्च होता है उसके बाद जो पैसा बचता है उसको saving में डालते हैं। लेकिन सफलतम लोगों का नियम है और मेरे जीवन का भी नियम है कि income minus saving equal to expenditure. मतलब जितना भी पैसा कमाता हूं उसमें से सबसे पहले Savings निकालता हूं और बचे हुए पैसे को एक्सपेंडिचर में यूज़ करता हूं। और जितने लोगों ने इस नियम को अपने जीवन में अपनाया है उन्होंने अपने जीवन में अपार पैसा इकट्ठा किया है। अब सिक्स्थ रूल जो मैं आपको बता रहा हूं वो सेवेंथ रूल का ही एक पार्ट है। बहुत सारे लोग saving करते हैं। फ्रेंड्स, saving करने से कभी भी आपका पैसा बढ़ता नहीं है, केवल आपका पैसा एड ऑन होता है, जुड़ता जाता है। पैसा जोड़ना नहीं है। आप जो फार्मूला अपनाएं और सफल लोग जो अपने जीवन में फार्मूला अपनाते हैं वो है let your money work for you. अपने पैसे को saving के रूप में बचा के ना रखें, बल्कि उस पैसे को इन्वेस्ट करें, पैसे से पैसा कमाएं, जो बहुत महत्वपूर्ण है। और जब आप अपने पैसे को पैसा कमाने पर लगाएंगे तो आपके द्वारा किए हुए काम से तो आपको अर्निंग आएगी ही आएगी, और आपका वो बचत किया हुआ पैसा भी बहुत अधिक अर्निंग करना शुरू कर देगा, जिससे आपका पैसा मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाएगा। आइए मैं इसको एक उदाहरण के रूप में समझाता हूं और ये बहुत ध्यान से आप समझिए। मान लीजिए मैं एक लाख रुपए महीना अर्न करता हूं और उसका दस परसेंट saving करता हूं, लेकिन वो saving मैं अपने घर में किसी पिगी बैंक में या कहीं रख देता हूं, इकट्ठा करना शुरू करता हूं, तो एक साल में वो पैसा दस हज़ार गुना में बारह मतलब एक लाख बीस हज़ार रुपये saving होती है। लेकिन उस saving ने अपने आप को बढ़ाने के लिए कोई काम नहीं किया, क्योंकि मैंने उस saving को ऐसी जगह पर रखा जहां से मुझे आने वाला कोई रिटर्न नहीं था। राइट तरीका क्या है कि उस saving को मैं ऐसी जगह लगाऊं जहां से मुझे अर्निंग आना शुरू हो जाए, और वो saving है चाहे मैं बैंक में FD करूं, Recurring Deposit करूं, SIP करूं, Mutual Funds खरीदूं, या कहीं भी जहां मेरा पैसा पैसे पर पैसा कमाए, ये बहुत ज़रूरी है। और आप SIP करके भी, Mutual Funds खरीद के भी, एलआईसी में निवेश करके भी, बैंक डिपॉजिट करके भी, Recurring Deposit करके भी अपने पैसे से पैसा कमा सकते हैं। कई बार हम सोचते हैं कि दस हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये की saving बहुत छोटा अमाउंट है, और आपको जान के आश्चर्य होगा जब आप उसको SIP में लगाएंगे, म्यूचुअल फंड में लगाएंगे या Recurring Deposit में लगाएंगे या किसी भी तरह से निवेश करेंगे तो वो पैसा मल्टीप्लाई होना शुरू होगा। और आप कैलकुलेट करें कि यदि मैं दस हज़ार रुपये महीना भी रेगुलर saving करके इन्वेस्ट करता हूं तो वो बहुत बड़ा अमाउंट लगभग डेढ़ लाख रुपए से भी ज़्यादा बन जाने वाला है। मतलब मैंने इकट्ठा किया, सेव किया एक लाख बीस हज़ार रुपये, जबकि एक साल के बाद वो डेढ़ लाख हो गया। और जब मैं डेढ़ लाख को दोबारा इन्वेस्ट करूंगा तो वो डेढ़ लाख प्लस नया एक लाख बीस हज़ार रुपये और अधिक अमाउंट हो जाएगा। यदि मैं ऐसा लगातार पाँच वर्षों तक करता रहूं तो मेरा अमाउंट जो मैंने डिपॉजिट किया है उसका लगभग दो से ढाई गुना मुझे प्राप्त होगा। इसीलिए अपनी saving को इन्वेस्ट करें ताकि आपकी इनकम आपके कमाने के साथ-साथ आपकी मनी से भी इनकम रोटेट होना शुरू हो, जनरेट होना शुरू हो। दोस्तों, अभी मैंने आपको बताए हैं अमीर बनने के दस नियमों में से पांच खास नियम। अब अगला जो काम है, अगला जो टास्क है वो आपके लिए है। आपको एक होमवर्क करना है। आपको कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताना है कि आपने अपनी लाइफ में किस-किस व्यक्ति की जीवनी पढ़ी है, कितने अमीर लोगों के बारे में आपने पढ़ा है, उनके बारे में जाना है, और ये पांच नियम कॉमनली आपने उनके लाइफ में इम्प्लीमेंट होते हुए देखे हैं। और मैं एक बात आपसे कहता हूँ, आपके मन में अमीर बनने के नियमों को लेकर जो भी प्रश्न है, जो भी जिज्ञासा है, जो भी बात आप सोचते हैं, उसको कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। और आपके कमेंट्स, लाइक और शेयर के आधार पर हम ये निर्णय करेंगे कि हमें अगला वीडियो जो बाकी बचे हुए पांच पावरफुल नियम हैं अमीर बनने के लिए, उनको कब हम अपलोड करेंगे। तो मेरा रिक्वेस्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, ताकि जल्दी से मैं आपको बचे हुए पांच पावरफुल नियम अमीर बनने के बता सकूं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।